हेलो दोस्तों मैं आज आपको सिखाऊंगा भेंसी पर्दे शिलाई करना तो देखे मैंने यह भी शिलाई किये हैं दो पर्दे तो इसके लिए आपको चाहिए कपड़ा रिंग और यह इसमें टेप लगती है इसमें रिंग लगते हैं कि तो सबसे पेले आप है इतना अक्री लंबा इंच काट लीजिए उसमें , परदे में पर्दे मेर iTime रखके पर הत याप काटने अनुन के या कि और उसको चिलाई करनाamaan , पर्दे में हुआ के उसके बाद हमें फिर इसमें च्छेद करने ही यह शषय रुपे का रिंग आता है एक परदे में आट रिंग लगते हैं और यह टेप जो है 15 रुपे की टेप लगती एक परदे में तो देखें में इसमें टेप लगाने बहुत ही अच्छे परदे बन जाते हैं इससे बहुत अच्छी फिनिसिंग आती है आप इने अपने घर पर झाले आता हैं इसफी एल्ज इससे बहु Torah एक इंच का कपड़ा फोल्ड करके उपर से टेप रखके हम इसको शिलाई कर देना है दोनों साइड में टेप को शिलाई मारना है एक है उपर की साइड शिलाई मारना हुआ है अभी फिस के बाद निच्छे शिलाई मारूँगा अधिशिए उसके बाद हमें जितना फोल्ड अंदर रखना है अपने जितना आपड़ता त्यार इसके निसान लगा के इतना कपड़ा पचास को अंदर की तरफ फोल्ड करना है उसे परिस मार ले परिस मारने से फिनिसिंग अच्छी आत झाल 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 कर दो हमारा पर्दा तैयार हो चुगा है अभी इसमें रिंफिट करेंगे देखेंगे प्रफिए रिंग का चेद कैसे काटते हैं तेप लगाने के बाद इसमें जो है एक्स्ट्रा कफड़े को गोडाई में काट देंगे अगर रिंग बड़ा हो तोम टेप को भी काट सकते हैं रिंग के साब से लेकिन अगर इसी छेद में रिंग आ जाएगा तो फिर हम इतना ही गोड़ाई में काट देंगे यह देखिए यह दिंग है एक रिंग अगर आप थोक में लोगे तो पांच रुपे का पड़ेगा और खुला लोगे तो छह रुपे का पड़ेगा एक पैगिट में 420 का पैगिट आता है उसमें 80 पीस आते हैं यह अच्छे वाले दिंगे कभी वी चमक खराब नहीं होगी इनकी और ना कभी खुलेंगे तो अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगे तो आप अपने घर पे परद्दे सी लाई कर सकते हैं और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं